नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अमित तिवारी और एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Amit business blog में। सबसे पहले तो आप सभी को अंग्रेजी नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। प्रभु श्री रामचंद्र जी सभी की मनोकामनाएँ, अच्छी वाली मनोकामनाएँ को पूर्ण करें और उन्हें जीवन में कामयाबी दें, उन्नति के पथ पर जो है अग्रसर करें। आज की इस वीडियो में हम एक अहम मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं, जिसमें बहुत से लोगों के हमारे सवाल आते थे, बहुत से लोग फ़ोन कॉल करके पूछते थे कि सर इस बिज़नेस में, मसाला बिज़नेस में प्रॉफिट कितना है या नमकीन बिज़नेस में प्रॉफिट कितना है, कुल मिला के प्रॉफिट होता क्या है, इसका परसेंटेज निकालते कैसे हैं, उस चीज़ के बारे में आज हम आपको बताने की कोशिश करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी इस चीज़ के बारे में पता चले। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, प्रॉफिट सिंपल भाषा में बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, समझते आ रहे हैं, वो चीज़ होता है जो हमारी बचत होती है। कहने का मतलब अगर एक रुपये का सामान हमने दो रुपये में बेचा तो एक रुपये हमारी जो थी वो लागत थी और एक रुपये जो था वो हमारा वो प्रॉफिट हो गया, तो उसे प्रॉफिट कहते हैं। बिज़नेस में कैसे कैलकुलेशन उसका किया जाता है? देखिए बिज़नेस में कैलकुलेशन भी सेम वही होता है, जितनी हमारी लागत है और जितना हमारा प्रॉफिट है उसको कैलकुलेट करते हैं, उसको लेस करते हैं तो वो हमारा परसेंटेज निकल आता है। अब बिज़नेस में होता क्या है कि परसेंटेज डिपेंड करता है अलग-अलग जगह के हिसाब से। जैसे हमने बताया कि एग्जाम्पल के लिए मसाले उद्योग में 20% का मार्जिन है। आपने कहा कि ठीक है 20% का मार्जिन है, लेकिन कुछ लोगों ने कहा कि नहीं सर हमारे यहाँ तो ये 10% में ही बच रहा है, इससे ज़्यादा मार्जिन निकल ही नहीं रहा है। या कुछ ने कहा आपने तो 20 बताया था, हम तो इसमें 25% से 30% तक मार्जिन बचा ले रहे हैं। तो वो एरिया के हिसाब से चेंज क्यों होता है? क्योंकि उस पर परचेजिंग देखी जाती है। अच्छा, तो ये परचेजिंग पे कैसे डिपेंड करता है, एक सिंपल हम कैलकुलेशन आपको बताते हैं, आप स्क्रीन पे भी हम इसको दिखाने की कोशिश करेंगे। सपोज करिए कि हमने हल्दी जो खरीदी वो अस्सी रुपये की खरीदी, अस्सी रुपये की खड़ी हल्दी खरीदी और उसके बाद उसमें हमने पिसाई जो करवाया उसमें दस रुपये की लागत आई, यानी नब्बे रुपये अभी तक का हमारा माल पिस के तैयार हुआ। उसके बाद जो हमने पैकेजिंग की, फॉर एग्जांपल ये बॉक्स है, इस बॉक्स में पन्नी के अंदर पैक किया, फिर उसके ऊपर ये बॉक्स लगाया, फिर उसके ऊपर जो है कवरिंग की, और इसमें जो लेबर कॉस्ट, बॉक्स की कॉस्ट और ये अंदर जो भी कॉस्ट है, एग्जाम्पल के रूप में हम दस रुपये ले लेते हैं, यानी अस्सी रुपये की हल्दी, दस रुपये का उसमें हमारी पिसाई, दस रुपये की पैकेजिंग, सौ रुपये हो गए और प्लस दस रुपये हमारे उसमें हो गए जो हमने मार्केट में जितना भी हमने सप्लाई दिया उसमें पेट्रोलिंग का खर्चा आया, एक किलो पे हम दस रुपये का मान के चल रहे हैं, यानी एक किलो हल्दी जो अस्सी रुपये में खरीदी थी वो हमारी एक सौ दस रुपये में तैयार हो रही है।
और मार्केट में हम कितने में सेल कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल हमने मार्केट में इसे डेढ़ सौ रुपये किलो में सेल किया, तो ये जो बीच का डिफरेंस है एक सौ दस रुपये में तैयार हुआ और डेढ़ सौ रुपये में जो बिका, ये चालीस रुपये का जो है ये आपका होता है प्रॉफिट। इसी को बोलते हैं मार्जिन। अब ये प्रॉफिट जगह के हिसाब से चेंज इसलिए हो जाता है कि सपोज़ हमने जो हल्दी अस्सी रुपये में खरीदी है, हो सकता है कहीं पे वो हल्दी सौ रुपये में खरीद रहा हो, उसके बाद पिसाई, फिर पैकिंग, फिर लेबर चार्ज और बिजली का चार्ज और घूमने का सेल्समैन का चार्ज, उस पर जोड़ने के बाद वो प्रॉफिट निकाल रहा हो, इसलिए उनके डिफरेंस होता हो। या हो सकता है कि जो चीज़ हम अस्सी में खरीद रहे हैं वो अगला बंदा जो है वो साठ रुपये में उन्हें मिल जा रहा है। तो परचेजिंग पे ही सारा खेल होता है, जैसा आप परचेजिंग करते हैं उसी हिसाब से आपका प्रॉफिट जो है रेशियो वो घटता और बढ़ता रहता है। सिंपल सा तरीका है इसको बिजनेस में देखने का कि आपने एक कुंटल हल्दी खरीदा या एक कुंटल कोई भी सामान खरीदा, हमने एक कुंटल सामान खरीदा एक हज़ार रुपये में और वो बिक के हमारा जा रहा है पंद्रह हज़ार रुपये में, या एक सॉरी एक हज़ार में हमने ख़रीदा पंद्रह सौ रुपये में बेचा। सिंपल कैलकुलेशन के लिए एक हज़ार में सामान ख़रीदा पंद्रह सौ रुपये में बेचा, जो बीच का पाँच सौ रुपये का डिफरेंस है वही हमारा प्रॉफिट ऑफ मार्जिन होता है। सिंपल सा एकदम बिल्कुल फंडा है। अब इसमें एक सवाल ये आता है कि सर हम प्रॉफिट अगले पार्टी को कैसे दें, जो डीपीआर रेट होता है या जो होलसेलर का रेट होता है, रिटेलर का रेट होता है, ये कैसे तय करें? देखिए इसको भी तय करने का सिंपल सा तरीका यही है कि आपका परचेजिंग कितने में आ रहा है। इसमें जब आप इस लेवल पे काम करेंगे जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर बनाना पड़ेगा, होलसेलर को देना पड़ेगा, रिटेलर को देना पड़ेगा, जब चैनल बनाना पड़ेगा, तब आपका उसमें प्रॉफिट ऑलरेडी कम हो जाएगा। फॉर एग्जांपल दस रुपये की चीज़ हमने चार रुपये में तैयार की और सीधे अगर हम दुकान पे दे रहे हैं तो सात रुपये में दे रहे हैं, मतलब एक पैकेट में हमारा तीन रुपये का बचत हो रहा है। लेकिन जैसे ही हम चैनल बना रहे हैं, चैनल बनाने में क्या हुआ, वो दस रुपये की चीज़ जो हमने चार रुपये में तैयार की वो पाँच रुपये में हमें डिस्ट्रीब्यूटर को देना है। जब हम डिस्ट्रीब्यूटर को देंगे पाँच रुपये में, उसके बाद वो आगे होलसेलर को छः रुपये में देगा, होलसेलर उस पर एक रुपये बचा के सात रुपये में रिटेलर को देगा। चीज़ वही सात रुपये में रिटेलर को पड़ी जो हमने चार रुपये में बना के डायरेक्ट अगर दे रहे हैं तो सात रुपये में गया, और अगर हम डिस्ट्रीब्यूटर के जरिए होलसेलर के जरिए फिर रिटेलर को दे रहे हैं तभी रिटेलर को सात रुपये में पड़ा, हमारे पास से चार रुपये का चीज़ उतने में गया, बस उसमें प्रॉफिट का रेशियो जो है वो डिवाइड हो गया। अब ऐसी बात है तो लोग कहेंगे डायरेक्ट रिटेलर को क्यों नहीं दे देते हैं। आप डायरेक्ट रिटेलर को दे सकते हैं, लेकिन उसमें क्या होगा कि आपका एरिया छोटा हो जाएगा। ये डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर इसलिए बनाते हैं कि उसमें हमारी खपत ज़्यादा हो। फॉर एग्जांपल अगर आप हैं, आप एक दिन में सौ दुकानें घूम रहे हैं और होलसेलर है जिसके यहाँ एक दिन में हज़ार लोग आ रहे हैं, हज़ार दुकानों से हज़ार लोग आ रहे हैं, तो हज़ार लोगों के पास वो दे सकता है और आप घूम घूम के सौ दुकानों पे जाएंगे। इसलिए प्रॉफिट ऑफ रेशियो कम हो जाता है जब क्वांटिटी की बात आती है। जैसे ही क्वांटिटी में माल जाने लगेगा प्रॉफिट का रेशियो हमारा कम हो जाएगा, लेकिन वो जब क्वांटिटी में जाएगा तो वो आपका जो है लागत उतनी ही निकल आएगी। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने एक रुपये का सामान सौ दुकानों पे दिया तो सौ रुपये हो गए, और वही चीज़ अगर आप दस दुकानों पे घूम के दे रहे तो दस ही रुपये होंगे। तो ये कुल मिला के कहने का मैटर है कैसे प्रॉफिट ऑफ रेशियो निकालते हैं, कैसे डिस्ट्रीब्यूटर रेट निकालते हैं। अच्छा, एक चीज़ और, एक सवाल बहुत ज़्यादा लोग फ़ोन करके पूछते हैं कि सर इसका रेट कैसे डिवाइड करते हैं, एमआरपी कैसे डिसाइड करते हैं कि इतनी एमआरपी हमें रखनी है। देखिए, इसका एमआरपी डिसाइड करने का मेन तरीका यही होता है कि आपकी कितनी लागत आ रही है, कितने परसेंट प्रॉफिट लेके आप आगे मार्केट में बेच रहे हैं और कस्टमर को कितने में पड़ रहा है जिसमें उसका नुकसान भी ना हो। फिलहाल आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा आप जिस प्रोडक्ट में भी डील करना चाह रहे हैं, आप एक काम करिए, मार्केट में जो कंपनियां हैं उनके प्रोडक्ट उठा लीजिए कि हाँ ये मसाला है, अगर गरम मसाला 50 ग्राम कितने में कंपनियां दे रही हैं। हमारा गरम मसाला अगर हम 20 रुपये में तैयार कर रहे हैं 50 ग्राम, और बाकी कंपनियां जो हैं उसे कस्टमर को, एंड कस्टमर को 40 रुपये में 50 ग्राम दे रही हैं, और बाकी उसमें चैनल है, मार्केटिंग है, कई सारी चीज़ें हैं। तो हमें भी एमआरपी जो है उसकी 40 के आसपास रखनी है। 40 से ज़्यादा रखेंगे नए प्रोडक्ट में तो दिक्कत होगी, 40 से ज़्यादा कम रखेंगे तो भी दिक्कत होगी। 40 का है तो आप 36 रुपये कर सकते हैं, 38 रुपये कर सकते हैं। इस तरीके से आप मार्केट में अपना एमआरपी प्रोडक्ट पे डिसाइड करके रख के और आगे सेल कर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की जानकारी कुछ समझ में आई होगी। ये छोटी सी जानकारी थी जो देखने के लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी चीज़ हो जा, बहुत बड़े पॉइंट हो जाते हैं अगर इसको आप समझे तो, और समझ के आप मार्केट में उतरे तो हर चीज़ में आपको सफलता मिलेगी। ये जानकारी हम ऐसे ही बताने की कोशिश करते हैं, अपने चैनल पे दिखाने की कोशिश करते हैं। नया साल, नया दिन, नई शुरुआत है, पूरे जोश के साथ मार्केट में उतरिए, काम पे जाइए, जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें अपना पूरा जो है हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करिए, आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी, थोड़ा समय लगेगा। देखिए, आपको एक बात बता दें, ये जीवन कर्म भूमि है, कर्म भूमि है। अब लेक्चर नहीं दे रहे हैं, बस हम एक बात बता रहे हैं, ये जीवन कर्म भूमि है। यहाँ पे आप वही फसल काटेंगे जो आपने बोया होगा। आप आज मेहनत जो कर रहे हैं उसका जो फल है वो आपको आगे ज़रूर मिलेगा। ये बिल्कुल हम हंड्रेड परसेंट बात बता रहे हैं। आप आज अगर आलसपना कर रहे हैं तो दस साल बाद, पाँच साल बाद आपको उसी का रिजल्ट मिलेगा कि हाँ हमने कुछ आज किया नहीं तो कल मिलेगा क्या। आज जो हम मेहनत कर रहे हैं उसका फल जो है हमें कल मिलना ही मिलना है, बिल्कुल तय है। इसलिए मेहनत करिए ईमानदारी से, पूरे अपने जोश जोश के साथ में, और कामयाबी आपको ज़रूर मिलेगी, यही कामना है प्रभु से। और आप सभी का दिन मंगलमय हो। फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक पे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय सिया राम।